हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्कृत के क्वेश्चंस की श्रृंखला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एकदम से सुपर डुपर हिट क्वेश्चन का कलेक्शन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस। पुत्री का पर्यायवाची क्या है? पुत्री का पर्यायवाची आपको बताना है। पुत्री का पर्यायवाची क्या है? विकल्प यहाँ पर आपका कौन सा सही होगा? चलिए फटाफट से, जल्दी से, जल्दी जल्दी से आप लोग रिप्लाई करते रहेंगे एकदम से जोश के साथ। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है सी, तनया। क्या है? तनया है। तनया विकल्प आपका सी सी होता है, ठीक है। देखिए तनया है, तनुजा है और सुता है, ये सभी, ये जो तीनों पर्यायवाची लिखे हैं किसके लिए? पुत्र के लिए प्रयुक्त होते हैं। जबकि ये जो तनया है इसका मतलब क्या होता है? पुत्री होता है, राइट। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए है, निम्नांकित में अरविंदम शब्द का पर्याय क्या है? अरविंदम शब्द का पर्याय आपको बताना है। नीरम है, गगनम है, वायु, कमलम। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। विकल्प आपका डी से होता है, कमलम है। अरविंदम शब्द का अर्थ कमल है। नीरम का प्रयोग किसके लिए होता है? जल के लिए, नीर। गगन आकाश, गगन। वायु पवन। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। चिरात शब्द द्योतक है किसका? चिरात शब्द किसका द्योतक है? बिल्कुल सही, विकल्प आपका बी सी होता है, समय का। ये जो प्रश्न दिया गया है इसमें चिरात शब्द समय का द्योतक है। चिर जो होता है, देखिए चिर का मतलब ये प्राचीनता का भी द्योतक है, जो कि प्राचीनता का मतलब यहाँ से, यहाँ पर किससे लिया जाता है? समय से ही लिया जाता है। ये भी समय का ही पर्याय होता है, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ आया ना? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है, बालकः शीघ्रम धावति इत्यत्र शीघ्रम इति पदम किम? बालक शीघ्र तेज दौड़ता है, इसमें जो शीघ्र पद है किसकी, मतलब क्या है ये पदम किम, कौन सा पद है? क्रिया विशेषण है, क्रिया है, विशेषण है, सर्वनाम है। बिल्कुल सही है, विकल्प आपका यहाँ पर ए सही हो जाता है, ठीक है। शीघ्रम, शीघ्र, तेज दौड़ता है, तो इसमें जो शीघ्र पद है धावती, यानी कि धावती यहाँ पर क्या है? क्रिया है, इसकी विशेषता बता रहा है। तो शीघ्रम पद यहाँ पर क्रिया विशेषण है। जो क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। क्लियर है? बिल्कुल सही। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, कमला अध्ययने निपुणा, फिल इन the blank. असि, अस्ति, संति, अस्मि। कौन सा विकल्प सही होगा? चलिए, कमला अध्ययने निपुणा, विकल्प यहाँ पर बी से हो जाता है अस्ति है। कमला अध्ययने निपुणा अस्ति। अर्थात इस वाक्य का हिंदी अनुवाद क्या है? क्या हुआ जानते हैं? कमला अध्ययन में निपुण है, इसलिए यहाँ पर विकल्प आपका बी से हो जाएगा, अस्ति भरा जाएगा। क्लियर? कमला अध्ययन में निपुण है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। अगला, अनु उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? पूछा जा रहा है अनु उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? अनुराग है, अनुभव, अनुपस्थित या फिर अनुकृति है। बिल्कुल सही है, विकल्प यहाँ पर आपका सी सी हो जाता है, अनुपस्थिति। अनुपसर्ग का प्रयोग दिए गए विकल्प में से यहाँ पर सी में नहीं है, और जबकि देखिए अनुराग में अनु है, अनुभवा में है और अनुकृति में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपसर्ग संज्ञा विधायक सूत्र कौन सा है? उपसर्ग संज्ञा विधायक सूत्र कौन सा होगा? फटाफट से आप लोग रिप्लाई करते रहिए भाई, जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिए। देखिए आसान से क्वेश्चन का कलेक्शन है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विकल्प यहाँ पर आपका सी से हो जाता है उपसर्गा क्रिया योग्य। विकल्प आपका सी से होता है उपसर्गा क्रिया योग्य। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, सा पुस्तकम क्रेतुम इच्छति। सा पुस्तकम क्रेतुम इच्छति, यहाँ पर फिल इन the blank होगा। सा फिल इन the blank पुस्तकम क्रेतुम इच्छति, क्या भरा जाएगा यहाँ पर? विकल्प डी अन्यत। देखिए सा अन्यत, सा अन्यत पुस्तकम क्रेतुम इच्छति, यानी कि वह दूसरी पुस्तक खरीदने की इच्छा करती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, अशुद्धम वाक्यम चिनुत। अशुद्ध वाक्य चुनना है आपको, बताइए कौन सा है? विकल्प आप लोग भी चुनिए और फटाफट से रिप्लाई करते रहिए। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है। देखिए विकल्प डी सर्पः मुस्कम गिलितवान, ये अशुद्ध वाक्य है। ये अशुद्ध वाक्य है क्योंकि इस वाक्य में जो ये गिलितवान है ये शुद्ध पद नहीं है। शुद्ध पद इसका होगा गीड़वान। सर्पः, सर्पः मूषकम गीड़वान। क्लियर है? विकल्प आपका डी सही होता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है। देखिए मातुर माता एवं कथ्यते। माता जी की माता को क्या कहते हैं? मातुर माता एवं कथ्यते। मातामही, पितामही, मातामह या फिर पितामह, कौन सा सही होगा?
बिल्कुल सही, विकल्प यहाँ पर आपका ए सही हो जाता है, माता मही। विकल्प ए सही होता है, माता मही। माता जी की माता को हम माता मही यानी कि नानी कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट। एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, फटाफट से दिल से वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। हाँ, जल्दी जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर करते रहेंगे, फटाफट से रिप्लाई करते रहेंगे। ये देखिए टाइम कम है, इसको ध्यान में रखते हुए पूरा ये क्लास करवा रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, अधो दत्तेषु विकल्पेषु कः विकल्पः शुद्धः? कौन सा शुद्ध है आपको बताना है, कौन सा विकल्प आपका शुद्ध है। ध्यान से देखिए और रिप्लाई करिए। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है, ध्यान से देखेंगे विकल्प यहाँ पर आपका डी सही हो जाता है, महाधन अर्णव। ये शुद्ध है क्योंकि देखिए इसमें आ, महा का आ और प्लस आ, ये दोनों मिलकर के आ बना रहे हैं। यहाँ पर कौन सी संधि हो रही है? दीर्घ संधि। बड़ा आ और छोटा आ मिलकर के बड़ा आ बना रहा है, दीर्घ संधि है। अकः सवर्णे दीर्घा, ये सूत्र है इसका ना। तो यदि दीर्घ स्वर, सूत्र के अकॉर्डिंग अकः सवर्णे दुर्गा, यदि दीर्घ, यदि ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वर आ, ई, उ, री के साथ समान ह्रस्व या दीर्घ स्वर आते हैं तो दोनों के स्थान पर सवर्ण दीर्घ हो जाता है, यानी कि आ का आ हो जाता है, ई का ई, उ का उ, इस तरीके से बात समझ आ रही है। जैसे एक एग्जांपल में बता देते हैं, सिंपल सा है। और हिमालय में हिमधन आलिया हो गया, थोड़ा सा टफ, श्री धन ईश, ठीक है, तो यहाँ पर श्री स हो जाएगा, तो ये हो जाता है, यहाँ पर भी दीर्घ हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य का चयन आपको करना है, विकल्प कौन सा आपका सही होगा, अशुद्ध वाक्य चुनना है। अशुद्ध वाक्य, विकल्प आपका डी से होता है, राम से बिना जीवितुम नोत्सहे, अशुद्ध है, राम से बिना जीवितुम नोत्सहे, ठीक है। देखिए पृथक और बिना के साथ, पृथक और बिना के साथ द्वितीया, तृतीया और पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। ध्यान रखिएगा, द्वितीया, तृतीया और पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। देखिए पृथक किया जाए, दूर हटते हैं, अलग होते हैं, या फिर बिना, यहाँ पर पंचमी विभक्ति का हमेशा प्रयोग होता है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, मया रामः दृश्यते। मया रामः दृश्यते वाक्य का वाच्य परिवर्तन करने पर क्या होगा? मया रामः दृश्यते, वाच्य भेद तीन प्रकार के, कर्मवाच्य, कर्तव्यवाच्य, भाववाच्य।
वाच्य परिवर्तन तीन प्रकार का होता है। अच्छा यहाँ पर हमने ये अगर वाच्य परिवर्तित किया तो विकल्प आपका बी हो जाएगा, अहम रामम पश्यामि। क्या हो जाएगा? अहम रामम पश्यामि। आसान सा था। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट है, गोधूम शब्द का अर्थ क्या होगा? गोधूम शब्द का अर्थ आपको बताना है। गोधूम शब्द का अर्थ आपको बताना है। चलिए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है। गोधूम का मतलब होता है गेहूं, विकल्प आपका बी सही होता है। ठीक है, अच्छा चावल का क्या मतलब होता है? चावल का तंडुलम। एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड जरूर पूछा जाता है कि इसका मतलब क्या होता है, इसको संस्कृत में क्या कहते हैं? ये हो गया तंडुलम। अच्छा, गधा को क्या कहते हैं? गर्दभ। गाय का दूध गोपया, क्या कहते हैं? गोपया कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा, घुटने के लिए उपयुक्त संस्कृत शब्द क्या है? घुटने के लिए उपयुक्त संस्कृत शब्द क्या है? घुटने के लिए उपयुक्त संस्कृत शब्द क्या है? जानु, उरु, जघन, हनु। कौन सा विकल्प आपका सही होगा? चलिए जल्दी से बताइए। घुटने को संस्कृत में हम क्या कहते हैं जानते हैं? विकल्प आपका ए सही होता है, जानु कहते हैं। जानु मतलब घुटना। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, जानु ये हो जाता है घुटना, उरु ये पहली बात तो ये जानिए, क्वेश्चन इस एग्जाम में तो नहीं किसी एग्जाम में पूछा गया है क्या होता है, ये पुल्लिंग होता है। ठीक है, ये उरु जंघा है जो पुरुष के लिए होता है। अब यहाँ पर जघन जो होता है ये स्त्रीलिंग, मतलब इस ये भी इसका मतलब भी जंघा होता है, ध्यान रखिएगा। हनु मतलब होता है टुड्डी। अगला क्वेश्चन टुड्डी। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, कुंजर शब्द का अर्थ क्या होता है? विकल्प यहाँ पर हमारा सही हो जाता है हाथी है। हिरण को क्या कहते हैं? मृगा। सुअर को कहते हैं शूकर। सर्प को कहते हैं अहि। क्लियर है ना? एक वीडियो आपको ना संस्कृत में किसको क्या कहते हैं वो आपको बताएँगे। यहाँ से लगभग लगभग आप किसी भी एग्जाम में आप देखेंगे, मतलब किसी भी एग्जाम में, आप आपके ही एग्जाम की अगर हम बात करते हैं तो लगभग लगभग तीन से चार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देखिए पेपर उठा करके देख लीजिए, पता चलेगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, नेक्स्ट है, भवति स्म इत्यस्य अर्थः का। कौन सा विकल्प आपका सही होगा?
विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है, विकल्प डी अभवत। देखिए, भवती स्म इत्यस्य अर्थ अभवत। देखिए, संस्कृत में वर्तमान काल की जो क्रिया होती है, इसके मतलब ये क्रिया के अनंतर में इसम शब्द जोड़ देते हैं तो ये भूतकाल की क्रिया बन जाती है। किसमें बन जाती है? भूतकाल की क्रिया। ठीक है, जैसे मतलब आप ये देखिए अभवत अभवताम अभुवन, अभुवः अभवतम अभवत, अभुवम अभुवाव अभुवाम। ये मैंने एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष आपको बता दिया। संस्कृत में वर्तमान काल की क्रिया के अनंतर इसमें शब्द अगर आप जोड़ देते हैं तो भूतकाल की क्रिया ये बन जाती है। तो जैसे यहाँ पर हो जाता है भवती में अभवत हो गया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, हमारा अगला क्वेश्चन नेक्स्ट आप सभी की स्क्रीन। गच्छति स्म इति वाक्यस्य अर्थः कः? न गच्छति, गमिष्यति, अगच्छति या फिर गच्छेत। कौन सा विकल्प आपका सही होगा? गच्छति स्म इति वाक्यस्य अर्थः मतलब विकल्प आपका सी सी हो जाता है, अगच्छत। अगच्छत जो है आपको बताते चलते हैं, लंग लकार, प्रथम पुरुष, एक वचन का रूप है ये। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है। चल पद में लकार, पुरुष और वचन क्रमशः है। चल पद में लकार, पुरुष और वचन क्रमशः है, कौन से हैं? चल पद में विकल्प आपका कौन सा सही होगा? ध्यान से देखेंगे। चल पद में लोट लकार, मध्यम पुरुष और एक वचन है, विकल्प आपका बी सही होता है। ठीक है, तीनों देखिए अब क्या हो जाएगा, चल तीनों रूप क्रमशः है। देखिए चल, चलतम, चलत, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन। भविष्यत काल में किस लकार का प्रयोग होता है? भविष्यत काल में किस लकार का प्रयोग होता है? भविष्यत काल में किस लकार का प्रयोग होता है? लट लकार, लोट, लिट या फिर लंग लकार। विकल्प यहाँ पर आपका सी सी हो जाता है, लिट लकार है। भविष्यत काल में लिट लकार का प्रयोग होता है। इसका रूप कैसे चलता है? देखिए एक वचन, द्विवचन, बहुवचन और प्रथम पुरुष मध्यम उत्तम, ऐसे चलेंगे हम। गमिष्यति, गमिष्यतः, गमिष्यन्ति, गमिष्यसि, गमिष्यथः, गमिष्यथ, गमिष्यामि, गमिष्यावः, गमिष्यामः, ऐसे चलता है ना। तो ये आपका विकल्प सी सी हो जाता है, लिट लकार है।
आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, कोई भी रूप चला दीजिए। नदी है इत्यत्र, नदी इत्यत्र का विभक्ति। आगे बढ़िए, नेक्स्ट है नदी है इत्यत्र का विभक्ति। अब विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है, ये द्वितीय विभक्ति, विकल्प आपका बी सी होता है। नदी शब्द के द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप है और ये इकारांत स्त्रीलिंग वाचक शब्द है और इसका जो रूप चलता है ना, देखिए हम सही बताते हैं कि नहीं आपको, वैसे सही बताएंगे, हंड्रेड परसेंट सही बताएंगे, ठीक है। तो देखिए प्रथमा, द्वितीय, तृतीया, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी संबोधन तक आपको लेके चलते हैं। नदी, नद्यो, नद्यः, नदीम, नद्यो, नदी, नद्या, नदीभ्याम, नदीभि, नद्ये, नदीभ्याम, नदीभ्यः, नद्यः, नदीभ्याम, नदीभ्यः और नद्यः और नद्योः नदीनाम, नद्याम, नद्योः, नदीषु, हे नदी, हे नद्योः, हे नद्याः। ये पूरा आपको मैंने संबोधन तक बता दिया नदी का रूप। और नदी का रूप बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये एक क्वेश्चन नदी से रिलेटेड अभी तक एक आध बार छोड़ करके लगभग पूछ ही लिया जाता है। आगे बढ़ेंगे, हमारा अगला क्वेश्चन है पंचन शब्दस्य द्वितीया बहुवचन बहुवचनम किम। विकल्प सी सी हो जाता है पंच, विकल्प सी, ठीक है। आ, ये संख्यावाची शब्द है जिसका रूप केवल बहुवचन में ही होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, हमारा अगला क्वेश्चन है राजन शब्दस्य तृतीयाः एक वचने किम रूपम भवति। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। विकल्प यहाँ पर डी सी हो जाता है राज्ञा। राजन मतलब राजा शब्द का तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप राज्ञा होता है। तृतीया जो होता है, तृतीया राज्ञा, राज्याभ्याम राज्य भी। द्वितीया में चलता है राजानम राजानो राज्ञ, ठीक है। ऐसे ही आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है स्त्रीलिंग मातृ शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप आपको बताना है। स्त्रीलिंग मातृ शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप, विकल्प डी मातृ। फटाफट से आप लोग रिप्लाई करते रहिए भाई, जल्दी जल्दी से आपकी रिप्लाई आनी चाहिए, एकदम से स्लो नहीं होना चाहिए। तो विकल्प यहाँ पर आपका डी सी हो जाता है मातृ है। देखिए एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में कैसे चलेगा रूप, प्रथमा और द्वितीय का बता रहे हैं आपको। माता, मात्रो, मात्र है, मातरम, मात्रो, मातृ। तो मातृ शब्द का द्वितीय बहुवचन में क्या हो जाएगा, मातृ हुआ कि नहीं हुआ?
आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अस्मद सर्वनाम का षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप आपको बताना है। अस्मद सर्वनाम का षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप मम, अस्मभ्यम, अस्माकम, अस्मत्। विकल्प सी अस्माकम है। देखिए ये एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में हम बताएँगे आपको ये अस्मत् जो है षष्ठी में कैसे चलेगा। मम, आवयो, अस्माकम, मे नौ न, मे नौ न, करेक्ट। अस्मद शब्द का षष्ठी बहुवचन में अस्माकम होगा, करेक्ट। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, पंचमी विभक्ति एक वचन में लता शब्द का रूप आपको बताना है। पंचमी विभक्ति एक वचन में लता शब्द का रूप क्या होगा? देखते हैं आपकी तैयारी कितनी है, पता चल जाएगा। लास्ट में आप लोग अपनी स्कोरिंग जरूर बताइएगा। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है विकल्प डी लताया। विकल्प आपका डी सी होता है लताया। पंचमी विभक्ति लताया एक वचन, द्विवचन लताभ्याम, लताभ्य, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन है। लता शब्द का पंचमी विभक्ति एक वचन में लताया रूप होगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है भातृजाय इत्यत्र, भातृजाय इत्यत्र विभक्ति का। विकल्प बी संबोधना प्रथमा, भातृजाय इत्यत्र विभक्ति संबोधना प्रथमा है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, संपत्सु इत कस्याम विभक्तौ वर्तते, चतुर्थी, षष्ठी, पंचमी या फिर सप्तमी। देखिए ये संपत का रूप है, संपत। विकल्प आपका डी सी होता है सप्तमी। यह तकारांत नपुंसकलिंग का सप्तमी बहुवचन का रूप है। विकल्प आपका डी सी हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन, नमः शब्द योगे का विभक्ति है प्रयुज्यते, पंचमी, प्रथमा, द्वितीय, चतुर्थी। नमा के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग करेंगे? बिल्कुल सही भाई, विकल्प आपका डी सी हो जाता है चतुर्थी विभक्ति का। देखिए आपको बताते चलते हैं, नमः एक सूत्र है इसका, मुझे याद नहीं है। नमः हो गया, स्वस्ति हो गया, और स्वाहा हो गया, और अलम और स्वधा, इन सभी शब्दों के योग में चतुर्थी विभक्ति होती है। एक आध शब्द और होंगे। तो इतना जितना मैंने बताया इंपॉर्टेंट है, आप लोग ये इतना ज़रूर याद रखिएगा। इन सभी के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, मम मित्रम संस्कृतम जान जानाति इत्ययं, यहाँ पर मम मित्रम संस्कृतम जानाति इत्यत्र संस्कृत शब्दस्य विभक्ति का।
इसमें कौन सी विभक्ति है? मम मित्रम संस्कृतम जानाति। यहाँ पर विकल्प आपका सही हो जाता है, विकल्प ए सही होता है, द्वितीय है। तो इसमें द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है और आपको बताते चलते हैं कर्मणि द्वितीय। इस सूत्र से कर्म में द्वितीय है, द्वितीय होती है। और उपरोक्त उदाहरण में संस्कृत शब्द ये क्या है? ये कर्म है, इसमें द्वितीय विभक्ति प्रयुक्त है। जैसे देखिए, स पुस्तकम पठति, राम विद्यालयम गच्छति, विद्यालयम ये सभी द्वितीय में है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे हमारा अगला क्वेश्चन, उम्मीद है कि बहुत ही आसानी से क्लियर हो चुका होगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन यहाँ पर रहा, विप्राय गाम ददाति इत्यत्र विप्र शब्दे कारकम किम, कारक आपको बताना है। देखिए विकल्प बी सही हो जाता है, संप्रदानम। दान, दान के लिए मतलब दान आदि क्रिया जिसके लिए की जाती है उसे हम संप्रदान कहते हैं। तो ये देखिए चतुर्थी संप्रदाने, चतुर्थी संप्रदाने, राइट, चतुर्थी संप्रदाने, संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति प्रयुक्त होती है। तो इस एग्जाम्पल में दान की क्रिया विप्र के लिए की जा रही है, तो इसलिए विप्र में समाधान संप्रदान कारक का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है, विप्राय। क्लियर है? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ये रहा, साधकतम, फिल इन द ब्लैंक है, साधकतम कर्म करणम कर्ता संप्रदानम। यहाँ पर विकल्प आपका बी सी होता करणम है। साधकतम करणम यानी कि क्रिया की सिद्धि में जो अत्यंत सहायक होता है उसे हम कहते हैं करण, ठीक है। करण में तृतीया विभक्ति होती है। कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया विभक्ति होती है। और कर्मवाच्य या भाववाच्य के कर्ता में भी तृतीया होती है, ठीक है। क्वेश्चन है, प्राक इत्यस्य योगे का विभक्ति है प्रयोक्तव्या। विकल्प यहाँ पर आपका डी से हो जाता पंचमी है। प्राक इत्यस्य योगे पंचमी विभक्ति यानी कि प्राक पद के योग में पंचमी विभक्ति प्रयोग की जाती है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, कस्मात् अत्र इयं विभक्ति है, सप्तमी, पंचमी, प्रथमा या फिर चतुर्थी। कस्मात् अत्र इयं विभक्ति। ये सारे क्वेश्चन जितने भी आप देख रहे हैं ना, सभी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं। विकल्प यहाँ पर आपका बेसी हो जाता पंचमी है। कस्मात् अत्र पंचमी विभक्ति अस्ति। कस्मात् किम कौन, सर्वनाम के पंचमी विभक्ति एक वचन का ये रूप है, ठीक है। कस्मात् किम यानी कि कौन, भाई कौन, ये सर्वनाम, इसका पंचमी विभक्ति का विभक्ति एक वचन का रूप है। विकल्प आपका यहाँ पर बी से होता। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा। अगला क्वेश्चन है, अश्वात राम अपतत, इस वाक्य में आए अश्वात पद में कौन सी विभक्ति है? अश्वात पद में विभक्ति आपको बताना है।
इसमें देखिए अश्व से राम के अलग होने के अर्थ में, अर्थात अश्व से अपाय होने से अश्व की अपादान संज्ञा होगी, ठीक है। तो अपादान है पंचमी, तो अपादान है तो विकल्प आपका बी सी हो जाता है, सभी पंचमी ही सही हो रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा होगा? जटा भी तापसा में तृतीया विभक्ति का विधायक सूत्र क्या होगा? जटा भी है तापसा, जटा भी तापसा में जटाओं द्वारा व्यक्ति के तपस्वी होने का बोध कराया जा रहा है। तो यहाँ पर लक्षण, लक्षण के आधार पर जब बताया जा रहा है तो जटाओं में यहाँ पर तृतीया विभक्ति है, तो सूत्र यहाँ पर कौन सा लगेगा? ये लगेगा, इत्थंभूत लक्षणे, ठीक है, विकल्प आपका बी सही होता है, इत्थंभूत लक्षणे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है स स पादेन खंजा अस्ति, वाक्य में पादेन पद में तृतीय विभक्ति का विधायक सूत्र आपको बताना है। विधायक सूत्र यहाँ पर विकल्प आपका सही हो जाता है एनांग विकार है, विकल्प आपका बी सी होता है। इस वाक्य में मतलब स पादेन खंज, तो स पादेन खंज, तो यहाँ पर वाक्य में जैसे ना पैर से लंगड़ा है, स पादेन वह पैर से लंगड़ा है, तो लंगड़ा होने पर मतलब अंग या किसी पैर के विकृत होने की दशा में संपूर्ण जो मतलब अंग के लंगड़े होने का जो बोध होता है, यहाँ पर ये एनांग विकार सूत्र से जो विकृत अंग है उसमें तृतीया विभक्ति होती है। सिंपल सी बात है, जो विकृत अंग होता है, विकृत अंग, विकृत अंग होता है उसमें तृतीया विभक्ति होती है, ठीक है, जिस अंग में विकार होता है तृतीया विभक्ति। तो विकल्प आपका यहाँ पर ये सही हो जाता है, एनांग विकार है, सापादेन खंजा, ये इसका सही हो जाता है, विकल्प आपका बी, राइट। अगला क्वेश्चन, का शब्द अव्ययी भाव समास से उदाहरणम अस्ति? कौन सा अव्ययी भाव समास, कौन सा अव्ययी भाव समास का उदाहरण है? सुखार्थम युधिष्ठिर पाणिपादम आस, ये आसमुद्रम, विकल्प डी सी होता है, अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। अव्ययी भाव समास में प्रथम पद अव्यय होता है और वह प्रधान होता है, दूसरा पद संज्ञा होता है। तो समुद्रम में जो है आसमुद्रम में आ जो है उपसर्ग या अव्यय का योग होने पर ये किसका बना है? ये आसमुद्रम बन गया है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा, कर्मधारय समास किस समास का ही एक भेद है? कर्मधारय समास किस समास का ही एक भेद माना जाता है? अव्ययी भाव तत्पुरुष बहुव्रीहि द्विगु, विकल्प बी। कर्मधारय समास तत्पुरुष समास का ही एक भेद माना गया है और ऐसा तत्पुरुष समास जिसमें समास में आए हुए दोनों शब्दों का समानाधिकरण हो, तो वहां पर समानाधिकरण तत्पुरुष समास, अथवा हम वहां पर कह देते हैं कर्मधारय, कर्मधारय समास है।
ठीक है, यदि तत्पुरुष समास के पूर्व पद और उत्तर पद का आधार एक ही होता है तो उसे हम कर्मधारय समास कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम आपको बताते चलते हैं, नीलोत्पत्र, नीलोत्पत्र, नीला कमल। इस तत्पुरुष समास में नीलापन और कमल का आधार एक ही फूल है, तो यहाँ पर क्या होगा? कर्मधारय। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, कंबुकंठ समस्त पद का सही विग्रह क्या होगा? कंबुकंठ समस्त पद का सही विग्रह क्या होगा? विकल्प आपका कौन सा सही होगा? कंबुकंठ समस्त पद का सही विग्रह, विकल्प आपका डी सी हो जाता है। कंबुरिव कंठो यस्य सः। ठीक है, इसमें कंबुकंठा में जानते हैं समास कौन सा है? पहले तो समास आप बताइए। इसमें समास है बहुब्रीहि, बहुब्रीहि समास है। जिस समास में अनेक प्रथमांत पद गौड़ होकर किसी अन्य पद के विशेषण हो जाते हैं उसे हम बहुब्रीहि समास कहते हैं। ठीक है, बहुब्रीहि एक अलग ही निकले। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, चले भाई आगे बढ़ते नेक्स्ट है, भूत बलि पद में कौन सा समास है? भूत बलि पद में कौन सा समास है? विकल्प आपका बी सी हो जाता है, तत्पुरुष समास है। विकल्प बी तत्पुरुष, भूतेभ्यः बलि, भूत बलि। यहाँ पर भूत शब्द जो है चतुर्थी, चतुर्थी विभक्ति में है और उत्तर पद बलि जो है वो प्रधान है, ये प्रधान है, तो यहाँ पर चतुर्थी तत्पुरुष समास है। उत्तर प्रधान है तत्पुरुष, यानी कि तत्पुरुष समास में अंतिम पद प्रधान होता है। ठीक है, और जो समास के अंत पद का लिंग और वचन है अंतिम पद के अनुसार होता रहता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, निर्मिक्षकम समस्त पद का समास विग्रह होगा। निर्मक्षिकम समस्त पद का समास विग्रह, निर्मक्षिकम मतलब विकल्प आपका सी सी होता है, ये विकल्प सी मक्षिकाणाम अभाव। यहाँ पर अभाव, अभाव अर्थ में अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास में पहला पद प्रधान होता है और संपूर्ण पद अव्यय की भांति प्रयोग में आता है। तो प्राय यह नपुंसक लिंग प्रथमा एक वचन में होता है और निर्मक्षिकम मक्षिकाणाम अभाव, यानी कि मक्षियों का अभाव, अभाव अर्थ में अव्यय का प्रयोग किया गया है, अव्यय अव्ययी भाव समास है इसमें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, किस समास में उभय पद प्रधान होते हैं? किस समास में उभय पद प्रधान होते हैं? आपको बताना है किस समास में उभय पद प्रधान होते हैं।
बिल्कुल सही, विकल्प आपका सी सही होता है, द्वंद्व समास में। जिस समास में प्राय दोनों पदों का अर्थ प्रधान हो वहाँ पर द्वंद्व समास होता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा भाई, अगला ये रहा। अन्तेयपि इत्यस्य संधि विच्छेदः कः? संधि विच्छेद आपको बताना है। हम्म, तो यहाँ पर आप प्लस लगा लीजिए, ये हो गया अन्तेयपि। ठीक है, ए और देखिए यहाँ पर पहले तो ये बताइए कौन सा, कौन सी संधि है? कोई संधि बता सकता है? कोई संधि बता सकता है तो जल्दी से बताइए। चलिए आपको एग्जाम्पल में और बता देते हैं। हरे प्लस आओ, हरे आओ। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट, सहसैव। सहसैव में संधि विच्छेद आपको बताना है। सहसैव में संधि विच्छेद, सहसैव का संधि विच्छेद कौन सा होगा? यहाँ पर विकल्प आपका ए सही हो जाता है, सहसा प्लस एव है। ये सहसैव शब्द, इसमें संधि कौन सी है? वृद्धि संधि है। वृद्धि संधि का जो विधायक सूत्र है क्या है? वृद्धि रेच्य है। अ आ के बाद ए ऐ ओ औ आए तो दोनों के स्थान पर क्रमशः क्या हो जाता है? ए और औ हो जाता है। करेक्ट। ये मात्रा भी पहचान का वो है, पहचान सकते हैं। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आप देख सकते हैं सहसाधन एव का हो जाएगा आ प्लस ए, ये हो जाता है ए। अच्छा, एक औ का भी एग्जाम्पल आपको बता देते हैं, जलौध, जलौध या फिर जलौघ, कुछ भी एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो जल धन ओघ, ये हो जाता है आ और ओ मिलकर के क्या हो जाता है यहाँ पर? औ हो जाता है। करेक्ट। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, देवात्मा अस्य शुद्ध संधिच्छेदः अयमस्ति, कौन सा होगा? शुद्ध संधि विच्छेद आपको बताना है। इसका भी ए ही सही होगा, सबका एक क्यों सही हो रहा भाई? देवता धन आत्मा, सिंपल सी बात है, दीर्घ स्वर संधि है। अकः सवर्णे दीर्घ, दीर्घ हो जाएगा। विद्याधनालय, लघुधन ऊर्मी, लघुर्मी विद्यालय, गिरिधन इंद्र है, गिरीन्द्र है, गिरिधन ईश, गिरीश है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे भाई। एतेषु कः संधिविहीन विकल्पः अस्ति?
विकल्प डी हमारा सही होता है, अहम अस्मि। अहम अस्मि पद संधिविहीन है, यह पद संधिविहीन है, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा, अधोदत्तेषु विकल्पेषु कः संधियुक्तः न भवति? संधियुक्त कौन सा नहीं है? विकल्प सी अहमपि। संधियुक्त पद तवापि इत्यपि ममापि, इसमें इसमें सब में दीर्घ संधि, देखिए दीर्घ संधि है ये जो नहीं, इसमें देखिए अलग अलग है। पहले तो अहमपि में संधि युक्त ये नहीं है, इत्यपि में यहाँ पर आप देखिए इत्यपि में ममापि में यहाँ पर दीर्घ संधि है, इत्यपि पद में जो है यण संधि है, तवापि और ये जो है भाई ये तब ममापि और तवापि में दीर्घ हो गया, ठीक है। इत्यपि जो है इसमें यण संधि है, करेक्ट। और सभी का हम संधि विच्छेद आपको बताते चलते हैं। मम, पहले इसका देखिए, मम धन अपि, ममापि हो गया, ठीक है, दीर्घ संधि। तवापि, तव धन अपि, तव धन अपि में क्या हो गया? तवापि, करेक्ट। इत्यपि, इति धन अपि, इसमें हो गया यण संधि, करेक्ट। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है हमारा। अगला क्वेश्चन, आत्मैव आत्मैव अत्रायं संधि भवति, आत्मैव अत्रायं संधि भवति। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है डी, वृद्धि, वृद्धि संधि। देखिए जब आ आ के बाद ए आए आए तो दोनों के स्थान पर क्या हो जाता है? आय हो जाता है। इस संधि का नाम कौन सा दिया गया है? वृद्धि। जैसे आत्मा, ये देखिए आत्मा धन एव हो जाता आत्मैव। क्लियर हुआ? यही इसका संधि विच्छेद ये रहा। भाई आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट रहा ये प्रत्याक्रमणम इत्यत्र, प्रत्याक्रमणम इत्यत्र संधि विभजनम एवं भवति। संधि विभाजन कैसा होगा, कौन सा होगा सही? प्रतिधन, चलिए भाई विकल्प ए की बजाय सी सही हुआ, प्रतिधन आक्रमणम इको अणच, यहाँ पर संधि कौन सी है? आ आ, इसमें इको अणच के द्वारा ई में आ मिलता है तो या ह्रस्व या दीर्घ, ई उ री और री के बाद अस जो असवर्ण स्वर आए तो ई उ री, री के स्थान पर क्रमशः क्या हो जाता है? या व र ला हो जाता है। यह किसका एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है? ये यण संधि का, इंपॉर्टेंट है।
आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन। आगे देखिए, वर्णमालायाम कति व्यंजनानि सन्ति। विकल्प आपका यहाँ पर सही हो जाता है। देखिए ध्यान से, विकल्प आपका यहाँ पर ए सही होता है, तैंतीस है। ठीक है, वर्णमाला के अंतर्गत तैंतीस व्यंजन वर्ण आते हैं। संस्कृत व्याकरण में कुल बयालीस वर्णमालाएँ हैं, जिनमें नौ स्वर हैं, तैंतीस व्यंजन वर्ण समाहित है। करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। ऋकारस्य ऋकारस्य वर्णोत्पत्ति स्थानम। विकल्प सी मूर्धा। ये देखिए यहाँ पर आप विकल्प आपका सी सी हो जाता है, मूर्धा है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर री है, री टा वर्ग रा और री का टा वर्ग का रा का और षष्ठी, इसका उच्चारण जो स्थान जो है वो मूर्धा है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, हमारा अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है। ज्ञात्वा में कौन सी धातु है? ज्ञात्वा में आपको धातु बतानी है कौन सी धातु है। चलिए भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विकल्प आपका कौन सा सही होगा? ज्ञात्वा में धातु, विकल्प ए ज्ञा है। ज्ञात्वा में विकल्प आपका ए सही हो जाता है, ज्ञा है। ठीक है, ज्ञात्वा शब्द ज्ञा धातु के कत्वा प्रत्यय से जुड़ करके बना हुआ है। देखिए आपको बताते चलते पूर्वकालिक क्रिया का बोध कराने के लिए संस्कृत में धातु के आगे कत्वा या फिर त्वा प्रत्यय जोड़ा जाता है। कत्वा का त्वा प्राय धातु में जैसे का तैसा जोड़ा जाता है। जैसे आप ये देखिए ज्ञा है ना, तो ज्ञात्वा इसना है, एक मिनट, इसना है तो इसमें स्नात्वा हो जाएगा, नी है नीत्वा हो गया। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है। ये रहा देखिए पुष्पम में लिंग कौन सा है? पुष्पम में लिंग कौन सा है? विकल्प सी नपुंसकलिंग, विकल्प सी से होता है। पुष्पम में नपुंसकलिंग है और ये आकारांत नपुंसकलिंग है। आ, आपको बताते चलते हैं, देखिए ध्यान से, ध्यान से सुनिएगा। ये जो मुख है, नयन है, वन है, मांस है, रुधिर है, जल है, हल है, धन है, बल है, पुष्प है, पतन है, रण है, ये शब्द और इनके अर्थ बताने वाले शब्द प्रायः और भी शब्द है भाई नपुंसक लिंग होते हैं। ये लगभग लगभग ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं, राइट। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, देखिए प्रतिदिनम में समास कौन सा है? प्रतिदिनम में आपको समास बताना है, प्रतिदिनम में समास कौन सा है? विकल्प आपका सी से होता है, अव्ययी भाव समास है। ऐसा सामासिक पद जहाँ दोनों में से प्रथम अव्यय और दूसरा पद संज्ञा हो, वहां पर अव्ययी भाव समास होता है। प्रतिदिनम में प्रतिपद जो है अव्यय है और यहाँ पर अव्ययी भाव समास है।
हमारा अगला क्वेश्चन उपेंद्रा का संधि विच्छेद। उपेंद्रा का संधि विच्छेद आपको बताना है। देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। एक बार जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे और साथ ही साथ में अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। जैसे भी क्लासेस, जो भी क्लासेस आपको चाहिए एकदम से भी आ, मतलब विदाउट हेजिटेशन, बिना संकोच के आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे, हम सारे कमेंट पढ़ते हैं, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उपेंद्र का संधि विच्छेद विकल्प यहाँ पर आपका ऐसे ही हो जाता है, उपधन इंद्रा, विकल्प ऐसे ही होता है। उपधन इंद्रा उपेंद्र, यहाँ पर आदगुणा सूत्र का प्रयोग हुआ तो इस गुण से ये उपेंद्र शब्द बना है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर आपको संधि बतानी, वैसे आपको पता ही चल गया होगा संधि कौन सी है। नेक्स्ट, प्रतिदिनम में समास, अभी मैंने पूछ लिया था वैसे, प्रतिदिनम विकल्प आपका सी सी होता है, अव्ययीभाव समास है, करेक्ट। प्रतिदिनम में प्रति पद जो है ये अव्यय है। चलिए कुछ तो नया बता दिया मैंने, अव्यय। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अच्छा रिपीट, उपेंद्रा का संधि विच्छेद, चलिए फिर से एक बार देख लीजिए, रिवीजन तो हो रहा है ना। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। भानुना में विभक्ति है, भानुना में विभक्ति आपसे पूछा जा रहा है, भानुना में विभक्ति कौन सी है? करेक्ट, विकल्प यहाँ पर आपका बी सी हो जाता है, तृतीया विभक्ति कौन सी है? तृतीया विभक्ति है, विकल्प आपका बी सी होता है। भानु शब्द का तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप भानुना होता है। द्वितीया विभक्ति एक वचन भानु, तृतीया विभक्ति एक वचन भानुना, चतुर्थी विभक्ति एक वचन भानवे, पंचमी विभक्ति एक वचन भानु। करेक्ट। आगे बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन। दत्ता में कौन सा प्रत्यय है? दत्ता में कौन सा प्रत्यय है? कत, कत्वा, अनियर, यत। दत्ता में कौन सा प्रत्यय है? विकल्प आपका ए से होता है कत प्रत्यय। दा धातु से कत प्रत्यय होने पर दत्ता शब्द बनता है। दा धातु प्लस कत प्रत्यय क्या हो जाता है? दत्त मतलब दत्ता, ठीक है। अच्छा यहाँ पर देखिए दा में अगर कत्वा जुड़ता है, विकल्प बी जुड़ जाता है। यहाँ पर चलिए हम पीछे जोड़ देते हैं, आगे ऐसे आप जोड़ समझ सकते हैं ना, तो <laughs> ये हो जाएगा दत्वा। अब यहाँ पर आप दा प्लस अनियर, यहाँ पर हो जाएगा दानीय। चलिए दा प्लस यत हो जाएगा तो यहाँ पर दे हो जाएगा। ये जो प्रत्यय है ना संस्कृत का, थोड़ा सा थोड़ा सा है मज़ेदार। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, मतलब टाइम मांगता है। सह अत्र तिष्ठेत, सह अत्र तिष्ठेत, आपको बताना है तिष्ठेत रेखांकित शब्द में मूल धातु और लकार कौन सा है?
विकल्प बी, स्था धातु विधिलिंग लकार है, प्रथम पुरुष एक वचन है। ठीक है, चलिए भाई। अच्छा, स्था धातु लंग लकार, हाँ, प्रथम पुरुष एक वचन में क्या होगा? अतिष्ठत। स्था धातु, स्था धातु अगर हुई और लट लकार हुआ, प्रथम पुरुष एक वचन में तिष्ठति। स्था धातु लोट लकार, प्रथम पुरुष तिष्ठतु। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, युष्माकम गृहम कुत्र अस्ति, इस वाक्य में सर्वनाम क्या है? युष्माकम, यहाँ पर देखिए, युष्माकम गृहम कुत्र अस्ति, इस वाक्य में सर्वनाम कौन सा है? विकल्प आपका यहाँ पर ए सी हो जाता है, युष्माकम है। युष्माकम विकल्प आपका ए सी होता है। युष्माकम त्वम शब्द का षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है। देखिए, जो संज्ञा के बदले प्रयुक्त किया जाता है वही तो सर्वनाम है ना, इसलिए उपरोक्त वाक्य में युष्माकम जो है यह सर्वनाम है, जबकि गृहम पद ये क्या है? ये कर्म कारक संज्ञा है। कुत्र क्या है? अव्यय है। और अस्ति क्या है? क्रिया है। राइट, आगे बढ़ते हैं भाई, अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। युष्माकम, ये क्वेश्चन हो चुका है। अस धातु लंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप है। अस धातु लंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप क्या है? अस्ताम स्यातम आस्तम, विकल्प आपका सी सी होता है। देखिए, जो आस्ताम है ये अस धातु लंग लकार, ये प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप है, ये प्रथम पुरुष द्विवचन है। स्याताम, यहाँ पर अस धातु भी है, विधि लंग लकार है, प्रथम पुरुष द्विवचन है। ठीक है, आस्तम ये अस धातु लंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन है। आस्व ये अस धातु है, लंग लकार उत्तम पुरुष द्विवचन है। क्लियर हो गया? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। आता है के लिए संस्कृत में क्रिया प्रयुक्त होगी। आता है के लिए संस्कृत में कौन सी क्रिया प्रयुक्त होगी? विकल्प सी आगच्छति। आता है के लिए संस्कृत में क्रिया प्रयुक्त होगी, विकल्प सी आगच्छति। ठीक, आगे बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन। शफरी पद पर्यायवाची है किसका? शफरी, शफरी किसका है भाई? बिल्कुल सही, विकल्प बी मीन या फिर मछली का पर्यायवाची है। शत्रु का, शत्रु जो है दुश्मन का, समुद्र सागर का, शंभु शिव का। अगला, सुकर्म शब्द का विपरीतार्थक शब्द आपको बताना, विलोम बताना है। सुकर्म का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? यहाँ पर विकल्प आपका डी से हो जाता है, दुष्कर्म है। सुकर्म और कुकर्म ये परस्पर विपरीतार्थक शब्द माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा, किस प्रत्याहार में सभी स्वर आते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस प्रत्याहार में सभी स्वर आते हैं? विकल्प बी अच प्रत्याहार। आई ई उ री री ए ओ ऐ औ। अच प्रत्याहार, आई उ री री ए ओ ऐ औ, ठीक है। प्रत्याहार के अंतर्गत ये अच प्रत्याहार के अंदर सभी स्वर आते हैं, जबकि जो अल प्रत्याहार है ना, इसके अंतर्गत सभी वर्ण आ जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे भाई, अगला क्वेश्चन है, वर्गों के पंचम वर्णों का उच्चारण स्थान क्या है? वर्गों के पंचम वर्णों का उच्चारण स्थान तालु, कंठ, नासिका, मूर्धा। विकल्प सी हमारा सही होता है, नासिका है। इया, मा, अंगा, ड़ा, ना, ये सभी इसका उच्चारण जितना भी होता है नासिका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मर्षि, ब्रह्मर्षि शब्द में प्रयुक्त संधि कौन सी है? यहाँ पर विकल्प सी सी हो जाता है, गुण है, ब्रह्मधन ऋषि। तो यहाँ पर ये विकल्प आपका सही हो जाता है, आदि गुण, गुण यहाँ पर संधि है। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट है, वर्गों के पंचम वर्णों का उच्चारण स्थान, ये विकल्प आपका सही हो जाता है सी। रामस चिनोती पद का संधि विच्छेद क्या होगा? विकल्प डी रामसधन चिनोती। यहाँ पर देखिए स का च वर्ग या च के योग से मतलब जब हो रहा है तो यहाँ पर ये देखिए स के स्थान पर क्या हो जाता है, श हो जाता है, ठीक है। इस तो इश्चुना इश्चु, ये सूत्र का प्रयोग होता है, तो यहाँ पर ये विकल्प आपका डी सी हो जाता है, विकल्प आपका डी रामसधन चिनोती। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ये है, अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, गंगोदकम होगा। गंगोदकम का संधि विच्छेद क्या होगा? गंगोदकम का संधि विच्छेद। विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है डी, गंगाधन उदकम है। विकल्प आपका डी से होता है, गंगाधन उदकम होगा, विकल्प आपका डी से होता है। क्लियर है? देखिए यहाँ पर जो गंगा का अंतिम आकार है गंगा, इसके पश्चात उदकम का वो विद्यमान है। तो आदगुण दो सूत्र से दोनों के स्थान पर क्या हो जाता है, ये गंगोदकम मतलब हो जाता है। ये जब संधि होगी तो गंगोदकम हो जाता है और विच्छेद जो हो जाता है गंगाधन उदकम होगा। अब यहाँ पर आपको बताना है, मैंने तो वैसे बता दिया संधि कौन सी होगी। आगे बढ़ते पवित्रम में संधि विच्छेद कीजिए। पवित्रम में संधि विच्छेद कौन सा होगा? पवित्रम में संधि विच्छेद, पवित्रम बहुत ही आसान सा है। और यहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये बता देना कि इसमें संधि कौन सी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदी में भी आप कर चुके हैं। विकल्प ए पोधन इत्रम है। हम्म आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट, निम्नांकित में से अरविंदम शब्द का पर्याय क्या है? अरविंदम शब्द का पर्याय आपको बताना है। विकल्प डी हमारा सही हो जाता है कमलम है। विकल्प डी सही होता है कमलम है। अरविंदम शब्द का अर्थ कमल है और नीरम का प्रयोग जल के लिए होता है, गगनम का आकाश और वायु का पवन के लिए। ये मैंने क्वेश्चन आपको करवा दिया है। आगे संस्कृतम, संस्कृतम शब्द में निम्नांकित में से कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग आपको बताना है। विकल्प यहाँ पर आपका बी से हो जाता है सम उपसर्ग है। ठीक है, संस्कृत शब्द का मतलब होता है संस्कार की हुई, परिमार्जित, शुद्ध। ठीक है, इस शब्द से आर्यों की साहित्यिक भाषा का बोध होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के हमारे क्वेश्चंस होते हैं, कंप्लीट करेंगे सभी क्वेश्चंस का एक बार सुपर फास्ट रिवीजन। फटाफट से आप लोग रिप्लाई करते रहिए। चलिए देखती है <laughs> चलिए देखते हैं यहाँ पर पुत्री का पर्यायवाची है। पुत्री का पर्यायवाची विकल्प यहाँ पर आपका सी से होता है तनया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में अरविंदम शब्द का पर्याय, अरविंदम शब्द का पर्याय विकल्प आपका डी से होता है कमलम है। अगला क्वेश्चन है चिरात शब्द द्योतक है। चिरात विकल्प बी समय का। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है बालकः शीघ्रं धावति इत्यत्र शीघ्रमिति पदम किम? विकल्प ए सही हो जाता है क्रिया विशेषणम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमला अध्ययने निपुणा अस्ति, बी सही होता है। आप लोग फटाफट से रिप्लाई करते रहिए। नेक्स्ट, जल्दी से रिप्लाई करते रहिए। अनु उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? अनु उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? विकल्प सी अनुपस्थित।
उपसर्ग संज्ञा विधायक सूत्र कौन सा है? ये सही हो जाता है विकल्प सी, उपसर्गा क्रिया योग्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, सा सा, एक मिनट, सा फिल इन द ब्लैंक होगा, फिर उसके बाद से होगा पुस्तकम क्रेतुम इच्छति, विकल्प सी अन्यत। अगला, अशुद्धम वाक्यम चिनुत, विकल्प डी सर्पः मुष्कम गिलितवान, यहाँ पर सही होगा, देखिए गीड़वान यहाँ पर हो जाएगा, गिलितवान का गीड़वान। मातुर मातुर्माता एवं कथ्यते, मातुर्माता, विकल्प यहाँ पर ए सही हो जाता है, मातामही। अगला क्वेश्चन है, अधोदत्तेषु विकल्पेषु कः विकल्प शुद्ध? विकल्प डी महा अर्णव। अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। विकल्प डी रामस्य, ये रामस्य बिना जीवितुम नोत्सहे, रामस्य बिना जीवितुम नोत्सहे। अगला क्वेश्चन है, मया राम दृश्यते वाक्य का वाच्य परिवर्तन करने पर वाक्य होगा। विकल्प बी से होता अहम रामम पश्यामि। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोधूम शब्द का अर्थ क्या है? गोधूम शब्द का अर्थ विकल्प बी से होता गेहूं है। घुटने के लिए उपयुक्त संस्कृत शब्द कौन सा है? घुटने के लिए उपयुक्त संस्कृत शब्द कौन सा है? विकल्प यहाँ पर आपका सही हो जाता है, विकल्प ए है जानू है। नेक्स्ट है, कुंजर शब्द का अर्थ क्या होता है? कुंजर शब्द का अर्थ विकल्प ए हाथी है। भवति स्म इत्यस्य अर्थः कः? विकल्प डी अभवत है। अगला क्वेश्चन, गच्छति स्म इति वाक्यस्य अर्थः कः? विकल्प सी अगच्छत। चल पद में लकार पुरुष और वचन क्रमशः है। चल में विकल्प बी लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन। भविष्यत काल में किस लकार का प्रयोग होता है? बहुत ही आसान सा, भविष्यत काल में लुट लकार। नदी की विभक्ति द्वितीय। पंचन शब्द या पंचन शब्द से द्वितीय बहुवचन किम? पंचन। विकल्प सी पंच। राजन शब्दस्य तृतीयाया एकवचने किम रूपम भवति? भाई विकल्प यहाँ पर डी से हो जाता है राज्ञा। स्त्री स्त्रीलिंग मातृ शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप। विकल्प डी से होता है मातृ। अस्मद सर्वनाम का षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप।
अस्माकम। पंचमी विभक्ति एक वचन में लता शब्द का रूप क्या होगा? विकल्प डी, लताया। भातृजाय इत्यत्र विभक्ति का। विकल्प बी, संबोधना प्रथमा। संपत्सु इति कस्यां विभक्तौ वर्तते। सप्तमी। नमः शब्द योगी का विभक्ति। चतुर्थी। मम मित्रं संस्कृतं जानाति इत्ययम् इत्यत्र संस्कृत शब्दस्य विभक्तिं का? विकल्प द्वितीय। अब लोग फटाफट से रिप्लाई करते रहिए। विप्राय गाम ददाति। विप्र शब्द कारकम, कारक बताना है आपको। विकल्प बी संप्रदानम। साधकतम फिल इन द ब्लैंक. विकल्प बी करणम। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राक इत्यस्य यौगिका विभक्ति पंचमी। कस्मात् अत्र इयं विभक्ति पंचमी। अश्वात्, अश्वात् राम अपतत, इस वाक्य में आए अश्वात पद में कौन सी विभक्ति है? पंचमी है। जटा भी तापसा में तृतीय विभक्ति का विधायक सूत्र। विकल्प बी। सा पादेन खंज अस्ति, पादेन पद में तृतीय विभक्ति का विधायक सूत्र आपको बताना है। विकल्प बी एनांग विकार। का शब्द अव्ययीभाव समासस्य उदाहरणम् अस्ति। विकल्प डी आसमुद्रम। कर्मधारय समास किस समास का ही एक भेद माना जाता है? विकल्प बी तत्पुरुष। कम्बुकंठ समस्त पद का सही विग्रह क्या होगा? विकल्प डी कम्बुरिव कंठो यस्य सः। भूतबलि पद में कौन सा समास है? भूतबलि पद में कौन सा समास है? विकल्प बी हमारा सही होता है तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्मक्षिकम समस्त पद का समास विग्रह क्या होगा? निर्मक्षिकम समस्त पद का समास विग्रह। विकल्प सी मक्षिकाणाम अभाव। मक्षिकाणाम अभाव, यहाँ पर अभाव अर्थ होता है तो ये अव्ययीभाव समास है। क्लियर है? किस समास में उभय उभय पद प्रधान होते हैं? उभय पद प्रधान किसमें होते हैं? विकल्प आपका सी होता है द्वंद्व समास। अंते अपि का संधि विच्छेद। विकल्प ए अंते प्लस अपि। सहसैव संधि विच्छेद।
विकल्प ए, सहसा प्लस एव। नेक्स्ट, देवात्मा शुद्ध, यहाँ पर शुद्ध संधि विच्छेद। विकल्प ए हमारा सही होता है, देवता प्लस आत्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एतेषु कः संधि विहीनः विकल्पः अस्ति? विकल्प डी, अधोदत्तेषु विकल्पेषु कः संधियुक्तः न भवति? अहमपि। आपको डिटेल मैंने सब बता दिया है। आगे देखिए, आत्मैव अत्रायं संधि भवति। डी वृद्धि, संधि विच्छेद आत्मा प्लस एव हो जाएगा। अरे आत्मा प्लस एव होगा, एव होगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है प्रत्याक्रमणम इत्यत्र संधि विभजन, संधि विच्छेद बताइए आप। प्रतिधन आक्रमणम। वर्णमालायां कति व्यंजनानि सन्ति? कितना हो जाएगा इसमें? तैंतीस। अगला, ऋकारस्य वर्णोत्पत्ति स्थानम मूर्धा। ज्ञात्वा में कौन सी धातु है? ज्ञात्वा में धातु, विकल्प ए ज्ञा। पुष्पम में लिंग कौन सा है? सी नपुंसक लिंग। प्रतिदिनम में समास कौन सा है? सी अव्ययीभाव समास। उपेंद्र का संधि विच्छेद, उपेंद्रा का संधि विच्छेद विकल्प ए उपधन इंद्र। प्रतिदिनम में समास, विकल्प सी अव्ययीभाव समास। उपेंद्र का संधि विच्छेद। भानुना में विभक्ति आपको बतानी है। भानुना में विभक्ति विकल्प आपका बी सी होता है, तृतीया विभक्ति, राइट। दत्ता में कौन सा प्रत्यय? दत्ता में कौन सा प्रत्यय है? कत प्रत्यय। सह अत्र तिष्ठेत, तिष्ठेत में मूल धातु और लकार आपको बताना है। स्था धातु विधिलंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। युष्माकं गृहं कुत्र अस्ति, इस वाक्य में सर्वनाम आपको बताना है, युष्माकं। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। अस धातु लंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप क्या है?
आस्तम। आता है के लिए संस्कृत में प्रयुक्त क्या होगा? आगच्छति। शफरी पद पर्यायवाची है, शफरी पद पर्यायवाची है, विकल्प आपका बी से होता है, मीन का। सुक्रम शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? डी, दुष्कर्म। सुक्रम, दुष्कर्म। किस प्रत्याहार में सभी स्वर आते हैं? विकल्प बी, अच। अल में सभी वर्ण आते हैं। वर्णों के पंचम वर्गों वर्गों के पंचम वर्णों का उच्चारण स्थान नासिका। ब्रह्मर्षि शब्द में प्रयुक्त संधि कौन सी है? विकल्प सी से होता है गुण संधि। वर्गों के पंचम वर्णों के उच्चारण स्थान नासिका, विकल्प आपका सी से होता है। रामस चिनोती पद का संधि विच्छेद क्या होगा? विकल्प डी, रामस धन चिनोती। गंगोदकम का संधि विच्छेद, गंगोदकम का संधि विच्छेद, विकल्प डी, गंगाधन उदकम है। पवित्रम में संधि विच्छेद, विकल्प ए, पोधन इत्रम है। निम्नांकित में अरविंदम शब्द का पर्याय। अब यहाँ पर आप लोग ये क्वेश्चन हो जाता है पूरा खत्म और साथ साथ में रिवीजन भी खत्म हो जाता है। अरविंदम शब्द का पर्याय ये रहा आपका आज का सवाल, ठीक है। आज का सवाल हो जाता है ये, ठीक है। आज का सवाल है अरविंदम शब्द का पर्याय बताना है। तो साथ ही साथ में आपको ये भी बताना है आज की क्लास आपको कैसी लगी, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा सीरियसली। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन मैंने आपको पहुंचाया और लास्ट टाइम में जैसे कि होता है कि ना रिवीजन भी आपको करवा दिया और साथ ही साथ में फुल मतलब एकदम से जितना ज़रूरी था बस उतना एक्सप्लेन किया। बहुत ज़्यादा डीप तक जाने का मतलब पूरा चैप्टर ही पढ़ा दे तो फिर ये क्वेश्चन करवाने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और आप लोग अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाए, जिससे कि जब भी हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक जाए। तो ऐसे डालिएगा One Day Exam Target by Munmun करके ऐसे डालेंगे ना तभी आपको ये मिलेगा। One day exam target by Munmun करके टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो फिर आप हमें पा जाएंगे। और साथ ही साथ में इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, अमिता तिवारी ऑफिशियल करके, ठीक है। और साथ ही साथ में आप मुझसे मिल सकते हैं मुनमुन ब्लॉग्स पर। मेरे पास जब टाइम होगा तो आप लोगों से यहाँ पर कनेक्ट होंगे बहुत जल्दी। तो ये यहाँ पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं इन सभी जगहों पर। और साथ ही साथ में आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करते रहिए। बहुत ही मेहनत लगती है एक वीडियो तैयार करने में। और अभी प्रेजेंट टाइम में देखिए टाइम कितना हो रहा है, आपको बताएं, ये आप देख सकते हैं, एक मिनट, ये आपको हम दिखाते हैं टाइम, ये दो अट्ठावन ए एम हो रहा है। तो ये बता, सुबह के तीन बजने वाले हैं। तो सुबह का तीन बजेगा तो अभी हम इसको अपलोड पे लगाएँगे, फिर उसके बाद से पहले डाउनलोड होगा, फिर उसके बाद से अपलोड होगा। हाँ तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो वहीं फिर उसके बाद से जा कर के कहीं आपको क्लास देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा शेयर करते हैं वीडियो को, लाइक तो एक मोटिवेशन मिलता है बस। तो लाइक और शेयर करते रहिए, अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हार्ड वर्क ना पे करता ज़रूर है। आपकी जो कड़ी मेहनत होती है आपको उसका फल ज़रूर मिलता है। कड़ी मेहनत का फल ज़रूर मिलता है, कुछ हो चाहे ना हो। ईश्वर हमेशा न्याय करता है, हमेशा न्याय करता है। आप अच्छा करेंगे अच्छा मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। थोड़ा सा टाइम लगता है, बोलते हैं ना ईश्वर के घर में देर है अंधेर नहीं है, तो बस यही है। जब देता है ना तो सच में आपका, आपने जो मेहनत की उसका एक एक पाई जोड़ करके देते हैं भगवान। तो ईश्वर में विश्वास रखिए, मेहनत करते रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care. Thank you so much, love you all, bye and take care. जय हिंद, वंदे मातरम।